Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग एक रियल एस्टेट कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो कंपनी है आप लोगों को लगभग साढ़े पाँच सौ परसेंट के आसपास की रिटर्न देके जा रही है एंड टोटली प्रॉफिटेबल कंपनी है ये। एक Penny stock होने के बावजूद प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो अराउंड पचहत्तर परसेंट के आसपास है इस कंपनी में एंड हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स की जो होल्डिंग है वो अराउंड बीस परसेंट के आसपास इस कंपनी में निकल के आ रही है। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग बेसिकली तीन पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। First point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट टेक्निकल्स के बारे में, मतलब कहाँ पे आप लोगों को बाय करना है एंड क्या आप लोगों की टारगेट रहने वाली है। तो गाइज बिना टाइम वेस्ट किए पहली पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, otco international limited. कंपनी जो है वो basically real estate services provide कराती है। अगर डिटेल में कुछ जानना हो कंपनी के बारे में तो कंपनी के वेबसाइट चेक कर सकते हो या तो फिर गूगल में भी सर्च कर सकते हो कंपनी के बारे में। सिर्फ और सिर्फ बीएसई में लिस्टेड कंपनी है। मार्केट कैप बारह करोड़ के आसपास का है। स्टॉक की पीई फोर्टीन पॉइंट नाइन की है, R O C thirteen point five percent, return on equity बीस परसेंट के आसपास निकल के आ रही है। लास्ट सिक्स मंथ्स के रिटर्न उन्नीस परसेंट के आसपास। बुक वैल्यू से काफ़ी हाई में ट्रेड कर रही है एंड एक साल में साढ़े पाँच सौ परसेंट एक्जैक्टली रिटर्न देके जा रही है। तो किसी ने अगर एक साल पहले ट्रेड लिया होगा, मतलब ठीक से अगर ट्रेड लिया होगा तो आराम से तीन सौ चार सौ परसेंट के रिटर्न तो बना के जा ही सकता है फ्रॉम दिस कंपनी. डिविडेंड नहीं देती है कंपनी, फेस वैल्यू दो की है एंड लास्ट तीन साल में जो सेल्स है वो आधी हो चुकी है, देख सकते हो आप लोग, ऑलमोस्ट आधी हो चुकी है। उसके बाद अगर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें, प्रोज में सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉइंट है कि कंपनी डेप्ट रिड्यूस किया है, बाकी सब कुछ कॉन्स में है। कॉन्स में फर्स्ट पॉइंट है कि बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रही है कंपनी, प्रॉफिटेबल तो है लेकिन डिविडेंड नहीं पे कर रही है। लास्ट फाइव ईयर्स की sales growth and last three years की रिटर्न ऑन इक्विटी दोनों ही नेगेटिव में जा चुकी है। Company might be capitalising the interest cost. उसके बाद अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सितंबर के क्वार्टर में जीरो की सेल्स दिखाई थी कंपनी ने, और ये बहुत आम सी बात है कंपनी में, और ये कोरोना की वजह से नहीं है, कोरोना के बहुत पहले से ही ऐसा है। देख सकते हो दिसंबर ट्वेंटी एटीन एंड मार्च ट्वेंटी नाइनटीन में कोरोना का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था, तब भी कंपनी जीरो की सेल्स दे दी थी। उसके बाद अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो करंट टीम में कंपनी लगभग अस्सी लाख के आसपास की प्रॉफिट दे रही है। देखो गाइज हाँ हाँ मैं मान रहा हूँ कि कंपनी की सेल्स जीरो है, सब कुछ मैं मान रहा हूँ, लेकिन end of the day company profitable है। और यहाँ पे जो मेरा विचार है तो देखो गाइज जो कंपनी की सेल्स जीरो है ना, देखो अगर आ, कंपनी में सेल्स ठीक ठाक हो रही है और इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा है, इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा पे करना पड़ रहा है कंपनी को, या तो फिर एक्सपेंसेस, कंपनी के जो एक्सपेंसेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो मैं फिर भी आप लोगों को बोलता हूँ कि बाई करके चल लो, कंसिडर करके चल सकते हो, बाई करके चल लो नहीं, कंसिडर करके चल सकते हो। लेकिन जिस कंपनी में सेल्स ही जीरो हो जाती है, लेकिन देखो एक कंपनी में हर एक चीज़ मैनेजमेंट के पास होता है, हर एक चीज़ की कंट्रोल मैनेजमेंट के पास होती है कि अगर वो लोग चाहते हैं तो डेप्ट रिड्यूस कर सकते हैं, टू सम एक्सटेंट उन लोग के हाथ में होती है। लेकिन सेल्स कभी भी कंपनी के हाथ में नहीं होता, सेल्स होता है क्लाइंट के हाथ में। अगर कंपनी की सेल्स जीरो आ रही है तो मैं आप लोग को डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि कंपनी में सेल्स जीरो है, कोई भी क्लाइंट्स इस कंपनी से प्रोडक्ट लेने के लिए या तो फिर सर्विसेज लेने में अट्रैक्टेड नहीं है। तो इसलिए मैं देखो, हाँ end of the day company profitable है। अगर देखो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, ये मेरा थॉट प्रोसेस है, मैं ऐसे सोचता हूँ कि अगर सेल्स जीरो है ना कंपनी की, तो मैं आप लोग को चाहे कितनी भी प्रॉफिट दे रही हो कंपनी, मैं आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं रिकमेंड करने वाला हूँ। बाकी जो आप लोगों को ठीक लगे, कंपनी प्रॉफिटेबल है तो आप लोग कंसिडर करके चल सकते हो। अगर आप लोग ये पॉइंट से डिसएग्री करते हो तो कि अगर सेल्स जीरो है लेकिन प्रॉफिटेबल है कंपनी तो मैं लॉन्ग टर्म के लिए बाई करूँगा। अगर इस पॉइंट से एग्री करते हो तो जाओ, अदरवाइज अगर आप भी मेरी तरह सोचते हो कि सेल्स जीरो है तो मतलब कोई भी कोई भी क्लाइंट्स अट्रैक्टेड नहीं है कंपनी की तरफ, तो लॉन्ग टर्म में क्या ही करेगी कंपनी। हाँ कंसोलिडेट ही करेगी या तो फिर थोड़ा बहुत ही प्रॉफिट देगी, मल्टीबैगर नहीं बनेगी कंपनी। अगर इस बात से एग्री करते हो तो डोंट गो फॉर इट. बाकी शॉर्ट टर्म ट्रेड आप लोग टू सम एक्सटेंट ले सकते हो। ये आप लोग देख सकते हो कंपनी की बैलेंस शीट। उसके बाद अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें, लगभग पचहत्तर परसेंट के आसपास की प्रमोटर्स की होल्डिंग है और काफ़ी बड़े बड़े रिटेलर की होल्डिंग है। अगर ये सब कुछ कैलकुलेट करते हो तो हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है वो अराउंड twenty point two five percent के आसपास निकल के आ रही है। और कंक्लूजन तो मैंने बताया गया कि कंपनी कैसी है for short term trade and long term investment. Short term के लिए कंसिडर करके चल सकते हो, बाकी लॉन्ग टर्म में आप लोग आप लोगों की मेंटेलिटी मैटर करती है। अगर आप लोगों को लगता है, जैसे कि मैं बोल रहा था कि जीरो सेल्स चाहे कितना भी प्रॉफिटेबल कंपनी हो, मैं नहीं जाऊँगा, अगर इस मेंटेलिटी से एग्री करते हो तो डोंट गो फॉर इट. अगर आप इस मेंटेलिटी से एग्री नहीं करते हो कि एंड ऑफ द डे तो मुझे प्रॉफिट ही चाहिए, चाहे सेल्स जीरो हो या कुछ और, तो आप लोग बाई करके चल सकते हो। बाकी मल्टीबैगर होने के चांसेस काफ़ी कम है। तो गाइस अभी हम लोग हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और चलते हैं बीएसई के वेबसाइट में और देखते हैं कि आज क्या हुआ है कंपनी में। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग बीएसई के वेबसाइट पे आ चुके हैं, देख सकते हो आप लोग। और कंपनी जो है वो बीएसई के ग्रुप एक्स में लिस्टेड है, तो इसमें इंट्राडे ट्रेड लेना अलाउड है। अभी देखते हैं कि क्या हुआ है, कितने क्वांटिटी में ट्रेड हुआ है और कितना इंट्राडे क्वांटिटी निकल के आ रही है। इंट्राडे में एक भी ट्रेड नहीं लिया गया है आज, आप लोग देख सकते हो हंड्रेड परसेंट डिलीवरी परसेंटेज निकल के आ रही है और twelve thousand seven thirty six quantity में ट्रेड हुआ है और twelve thousand seven thirty six से डिलीवरी क्वांटिटी निकल के आ रही है। अभी देखते हैं कि देखो यहाँ से देख के तो काफ़ी कम लग रहा है कि ट्वेल्व थाउजेंड क्वांटिटी के आसपास, चलो थर्टीन के थर्टीन थाउजेंड क्वांटिटी काफ़ी कम निकल के आ रही है इस प्राइस पॉइंट की स्टॉक के लिए, Penny stock के लिए। तो ये देखते हैं अभी एवरेज वॉल्यूम है ऐसा है या एवरेज से कम वॉल्यूम है, उसके बारे में अभी हम लोग डिस्कस करते हैं और उसके साथ साथ ये भी डिस्कस करेंगे इस तीसरी पॉइंट पे हम लोग कि बाई कहाँ पे करना है। एंड देखो सब कुछ ठीक है, फंडामेंटल्स भी आप लोगों ने देख लिया, सब कुछ ठीक है, कंपनी कैसी है, बैलेंस शीट सब कुछ अपने टैली कर लिया, लेकिन फ़ायदा तो तभी दिलाएगी ना जब आप लोग बाई करके सेल करोगे, मतलब लो प्राइस पॉइंट पे बाई करके हाई प्राइस पॉइंट पे सेल करोगे, तभी आप लोगों को फ़ायदा दिलाएगी। इस पॉइंट पे हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि कैसे आप लोग को आप लोग प्रॉफिट कमा सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी.
तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बीएसई की डेली चार्ट खुली हुई है। आज कंपनी लोअर सर्किट में क्लोजिंग हुई है, नौ रुपये के आसपास कंपनी ट्रेड कर रही है। और आज की जो वॉल्यूम है देख सकते हो, जैसे कि मैं बोल रहा था काफ़ी कम वॉल्यूम लग रही थी और वाकई में काफ़ी कम वॉल्यूम है। ये जो येलो लाइन है यहाँ पे दिख रहा है ये ट्वेंटी डे की मूविंग एवरेज है, या तो फिर एवरेज वॉल्यूम की भी लाइन इसको आप लोग बोल के चल सकते हो। तो काफ़ी कम वॉल्यूम निकल के आई है आज के दिन, लेकिन वॉल्यूम की देखो कम हो चाहे ठीक हो, मतलब कम है, लेकिन वॉल्यूम की स्ट्रेंथ काफ़ी सही है, हंड्रेड परसेंट, मतलब एक भी क्वांटिटी इंटरडे में ट्रेड नहीं किया गया, तो सॉलिड वॉल्यूम है, ठीक है। देखो कंपनी में अगर कोई पैटर्न आप लोग को नज़र आ रहा होगा तो मैं आप लोग को दिखाता हूँ, अगर नहीं आ रहा हो तो मैं दिखाता हूँ, अगर आ रहा होगा तो बहुत ही सही। देखो ऐसा कुछ फॉर्म करती है, उसके बाद इसका जो हाई रहता है ये बन जाता है इसका लो, सेकेंड वाला पैटर्न के इसका जो हाई है ये इसका लो है, एक रैली के बाद इसका लो ये बन जाता है। सेम इसका जो हाई है लगभग अप्रोक्सीमेट हाई, एकदम एग्जैक्ट हाई नहीं, इसका लो। तो एज एक्सपेक्टेड यहाँ से कंपनी कंसोलिडेट करके ऐसे कुछ बनाएगी, उसके बाद फिर से ऊपर जाएगी, उसके बाद इसका जो हाई बनेगा वो इसका लो बनेगा, उसके बाद ऐसा कुछ होगा कंपनी में, ठीक है। तो देखो गाइस मैं आप लोगों को एक सिंपल सा इक्वेशन दिखाता हूँ। कंपनी में टारगेट क्या है, मेन बात ये है, क्योंकि मैंने कोई भी टारगेट मेंशन नहीं किया है। अगर अप्रोक्सीमेट आप लोग देखोगे तो ये जो लेवल है वो 5.7 की है, 5.8 ही पकड़ लेते हैं, और यहाँ पे लगभग पकड़ लो आप लोग ये around ten point ten point eight या टेन पॉइंट नाइन पकड़, चलो टेन पॉइंट एट ही पकड़ लेते हैं, टेन पॉइंट नाइन तक ऑलमोस्ट किया गई थी कंपनी, लेकिन टेन पॉइंट एट ही इसको हम लोग पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो फाइव रुपीज़ ये स्विंग में तो फाइव रुपीज़ की पर शेयर की गेन दिखाई दिया कंपनी से, कंपनी में। उसके बाद यहाँ पे अगर दिखाई दिया, यहाँ पे अगर देखा जाए तो सेवन पॉइंट एट, लगभग सेवन पॉइंट एट की लेवल देखते हैं, ट्वेल्व पॉइंट एट की लेवल इसने हिट कर दिया, तो पर शेयर फाइव, तो approximate five share पर शेयर फाइव रुपीज़ की गेन ये कंपनी आप लोग को देके जा रही है, जब भी एक रैली आप लोगों को दिखाई, मतलब दिखा रहा है कंपनी, ठीक है। जब एक रैली हो रहा है कंपनी में, अपसाइड रैली, तब फाइव रुपीज़ की गेन पर शेयर दे रही है आप लोगों को। तो ये कहाँ पे है, लगभग नाइन पॉइंट थ्री सिक्स, तो नाइन पॉइंट थ्री अप्रोक्सीमेट इसको आप लोग पकड़ लेते हैं। क्या रहेगा अगर फाइव रुपीज़ की गेन है तो फोर्टीन पॉइंट थ्री, और अगर सेफ खेलना चाहते हो, हो सकता है कि देखो दो बार फाइव रुपीज़ की गेन दिया है, इसका मतलब ये तो नहीं है कि इस बार भी फाइव रुपीज़ की गेन देगी। अगर सेफ खेलना चाहते हो तो थर्टीन पॉइंट थ्री की टारगेट, और अगर रिस्क लेना चाहते हो एक्सट्रीम रिस्क, मतलब क्योंकि देखो फाइव रुपीज़ की जो पीक है वहीं से कंपनी लौटती है, तो फोर्टीन पॉइंट थ्री की टारगेट रहेगी आप लोगों की, ठीक है, एज सिंपल एज दैट. और कभी बाई करना है, कब बाई करना है, देखो गाइस अप्रोक्सीमेट ये कंपनी जो है वो अपने सपोर्ट के आसपास एक वन मंथ, एक से डेढ़ महीने तक अपने सपोर्ट के आसपास कंसोलिडेट करती है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो मैं अभी तो बाई करने के लिए बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा, एटलीस्ट टू थ्री वीक्स बाद आप लोग यहाँ पे नाइन पॉइंट थ्री के आसपास बाई करके चलो, जितना नीचे मिल सके। और टारगेट फॉर द, अगर सेफ खेलना चाहते हो तो थर्टीन पॉइंट थ्री, और अगर सेफ नहीं खेलना चाहते हो, थोड़ा बहुत रिस्क लेना चाहते हो तो फोर्टीन पॉइंट थ्री की टारगेट रहने वाली है आप लोगों के लिए, एज सिंपल एज दैट. तो गाइस ये तो मैंने बता दिया, और अगर आप लोग चाहते हो तो मैं एक बार ड्रॉ भी कर देता हूँ। फर्स्ट टारगेट वन है, थर्टीन पॉइंट थ्री। अगर कोई बंदा रिस्क नहीं लेना चाहता है तो उन लोगों के लिए सेकेंड टारगेट है फोर्टीन पॉइंट थ्री की। हो गया ये। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, बाकी आप लोगों के ऊपर है। तो guys that's it for this video. अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and definitely guys stay safe.